केदारनाथ ज्योतिर्लिंग का आधा भाग माना जाता है पशुपतिनाथ। आखिर क्यों? Six facts about Kedarnath jyotirlinga, यानी कि छह रोचक बातें या छह रोचक जानकारी केदारनाथ ज्योतिर्लिंग के बारे में आज मैं आपको देने वाला हूँ, जो शायद आप इससे पहले नहीं सुने होंगे या आप नहीं जानते होंगे। उससे पहले मैं बता दूँ कि मेरा नाम है राजा मिश्रा और अगर आप मुझसे अपने भविष्य के बारे में पर्सनली अगर जानना चाहते हो तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हो मेरे mobile number seven zero six two seven five seven nine nine six पर में, जिसमें मात्र आपको दो सौ रुपये फ़ी पे करनी पड़ेगी और आप अपने जन्म कुंडली और हस्तरेखा के अनुसार अपने भविष्य के बारे में सारी बातें जान पाओगे। अगर कोई समस्या है तो उसका समाधान क्या होगा ये भी आप जान पाओगे। अगर आपका कॉल नहीं उठाया जा रहा है इस नंबर पर में तो आप इस नंबर पे व्हाट्सएप भी कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, शुरू करता हूँ और आपको बताता हूँ कि केदारनाथ को या केदारनाथ ज्योतिर्लिंग का आधा भाग क्यों माना जाता है पशुपतिनाथ। दोस्तों, नेपाल का पशुपतिनाथ मंदिर भगवान शिव के सबसे खास मंदिरों में से एक है। यह मंदिर नेपाल की राजधानी काठमांडू से तीन किलोमीटर उत्तर पश्चिम देवपाटन गांव में बागमती नदी के तट पर है। इस मंदिर में कई, इस मंदिर में कई अनोखी बातें और रहस्य जुड़ी हुई है, जो इसके महत्व को और कई गुना बढ़ा देती है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कैसे हुई थी पशुपतिनाथ की स्थापना और इस मंदिर से जुड़ी ऐसे छह रहस्यमयी बातें। माना जाता है कि भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक नेपाल में स्थित है। इस ज्योतिर्लिंग को pashupatinath jyotirlinga के नाम से जाना जाता है। मान्यताओं के अनुसार यह ज्योतिर्लिंग उत्तराखंड में मंदाकिनी नदी के तट पर बसे केदारनाथ ज्योतिर्लिंग का ही आधा हिस्सा है। मगर कैसे, आइए आपको बताता हूँ कि आखिर वो कैसे है आधा हिस्सा। दोस्तों, सबसे पहली जो जानकारी है या पॉइंट है वो ये है कि पशुपतिनाथ को सिर और केदारनाथ को शिव का पीठ माना जाता है। आखिर कैसे? दोस्तों, पशुपतिनाथ के विषय में यह कथा है कि महाभारत युद्ध में पांडवों द्वारा अपने गुरुओं और सगे संबंधियों का वध किए जाने से भगवान भोलेनाथ पांडवों से नाराज हो गए थे।
भगवान कृष्ण ने या भगवान कृष्ण के कहने पर पांडव भगवान शिव से क्षमा मांगने के लिए चल पड़े। गुप्त काशी में पांडवों को देख भगवान शिव वहां से विलीन हो गए और उस स्थान पर पहुंच गए जहां पर में वर्तमान में केदारनाथ स्थित है। भगवान शिव का पीछा करते हुए पांडव केदारनाथ पहुंच गए। इस स्थान पर पांडवों को आया हुआ देख भगवान शिव ने एक भैंसे का रूप धारण किया और इस क्षेत्र में चर रहे भैंसों के झुंड में शामिल हो गए। पांडवों ने भैंसों के झुंड में भी भगवान शिव को पहचान लिया। तब भगवान शिव भैंस के रूप में ही भूमि में समाने लगे। भगवान शिव को धरती में समाते देख भीम ने भैंस रूपी शिव को कसकर पकड़ लिया। यह देख भगवान शिव प्रकट हुए और पांडवों को पाप मुक्त कर दिया। इस बीच भैंस बने भगवान शिव का सिर काठमांडू स्थित पशुपतिनाथ में पहुंच गया। इस बीच भगवान शिव का या इस बीच भैंस बने भगवान शिव का सिर काठमांडू स्थित पशुपतिनाथ में पहुंच गया। इसलिए केदारनाथ और पशुपतिनाथ को मिला करके एक ज्योतिर्लिंग कहा जाता है। पशुपतिनाथ में भैंस के सिर और केदारनाथ में भैंस के पीठ के रूप में शिवलिंग की पूजा होती है। अब मैं आपको बताऊंगा इसके बारे में दूसरा फैक्ट। दूसरा फैक्ट ये है कि पशुपतिनाथ से पहले नंदी के दर्शन करने से होता है पशु योनि में जन्म। आखिर क्यों? दोस्तों, पशुपतिनाथ के विषय में मान्यता है कि जो व्यक्ति पशुपतिनाथ के दर्शन करता है उसका जन्म कभी भी पशु योनि में नहीं होता है। लेकिन यह भी मान्यता है कि इस मंदिर में दर्शन के लिए जाते समय भक्तों को मंदिर के बाहर स्थित नंदी का प्रथम दर्शन करना मना है। दोस्तों, जो व्यक्ति पहले नंदी का दर्शन करता है, बाद में शिवलिंग का दर्शन करता है, उसे अगले जन्म में पशु योनि में जन्म लेना पड़ता है, ऐसा कहा जाता है। दोस्तों, अब मैं बताऊंगा इसके बारे में आपको अगला फैक्ट, वो ये है कि सिर्फ आर्य घाट का पानी ही जाता है मंदिर में। दोस्तों, पशुपतिनाथ मंदिर के बाहर ही एक घाट है जिसे आर्य घाट कहा जाता है। इस घाट को बहुत पवित्र माना जाता है, जिसके कारण सिर्फ इस घाट का पानी ही मंदिर में ले जाया जाता है। अन्य किसी पानी को मंदिर में ले जाकर भगवान शिव यानी पशुपतिनाथ पर चढ़ाने की अनुमति नहीं है। अगला फैक्ट बताऊंगा आपको कि क्या है पशुपतिनाथ के मुखों का मतलब, क्या है आखिर। दोस्तों, पशुपतिनाथ लिंग विग्रह में चार दिशाओं में चार मुख और ऊपरी भाग में पांचवा मुख है। प्रत्येक मुखाकृति के दाएं हाथ में रुद्राक्ष की माला और बाएं हाथ में कमंडल है। यानी पशुपतिनाथ, पशुपतिनाथ लिंग विग्रह में चार दिशाओं में चार मुख है और ऊपरी भाग में पांचवा मुख भी है। प्रत्येक मुखाकृति के दाएं हाथ में रुद्राक्ष की माला और बाएं हाथ में कमंडल है। प्रत्येक मुख अलग अलग गुण प्रकट करता है। दक्षिण वाला मुख अघोर मुख है। दक्षिण वाला मुख अघोर मुख है जो दक्षिण की ओर है। पूरब मुख को तत्पुरुष कहते हैं। उत्तर मुख को अर्धनारीश्वर रूप भी कहा जाता है और पश्चिमी मुख को सदोजात, सदोजात कहा जाता है। ऊपरी भाग में स्थित पांचवें मुख को ईशान मुख के नाम से पुकारा जाता है या जाना जाता है। दोस्तों, अब मैं आपको बताऊंगा अगला फैक्ट या अगली रोचक जानकारी इसके बारे में कि शिवलिंग में है पारस पत्थर का गुण। pashupatinath jyotirlinga चतुर्मुखी है। इस ज्योतिर्लिंग के विषय में जनश्रुति है कि इसमें पारस पत्थर के गुण हैं जो लोहे को सोना बना देता है। नेपाल वासियों और नेपाल के राज परिवार के लिए pashupatinath jyotirlinga आराध्य देव भी है। अब मैं बताऊंगा इसके बारे में आपको कि इस मंदिर का धार्मिक और सांस्कृतिक महत्व क्या है आखिर। दोस्तों, यह मंदिर हिंदू धर्म के आठ सबसे पवित्र स्थलों में से एक माना जाता है। साथ ही इसे, इस मंदिर को यूनेस्को, यूनेस्को विश्व सांस्कृतिक विरासत स्थल की सूची में शामिल किया गया है। विश्व सांस्कृतिक विरासत स्थल की सूची में इसे शामिल किया गया है।
जो इसके सांस्कृतिक महत्व को दर्शाता है और बढ़ाता भी है। दोस्तों, ये थी कुछ जानकारी केदारनाथ मंदिर के बारे में, जो मुझे उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। इसके पीछे की जो कथा है वो भी आपको पसंद आई होगी और अब आपको जानकारी हो चुकी होगी कि आखिर केदारनाथ और पशुपतिनाथ दोनों एक ही ज्योतिर्लिंग है। आखिर पशुपतिनाथ क्यों कहा जाता है और केदारनाथ क्यों कहा जाता है, और इसके बारे में जो जानकारी मिली आपको वो मुझे उम्मीद है कि वो एक अद्भुत जानकारी होगी, इससे पहले शायद आपको मालूम नहीं होगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके उसके बेल आइकन के बटन को दबा दें। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।